आज हम ताज़ा हरी मेथी के एकदम सॉफ्ट और नरम थेपले बनाकर तैयार करेंगे। आप सेम तरीके से बनाइएगा, एकदम सॉफ्ट थेपले बनेंगे। आप इन थेपलों को चाहे सफ़र के लिए बनाएं या घर में बनाकर खाएं, ये बहुत अच्छे लगते हैं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। ताज़ा हरी मेथी का thepla बनाने के लिए मैंने यहाँ एक बंच मेथी ली है। ग्राम में ये करीबन 70 से 80 ग्राम मेथी है। मेथी को हमने अच्छे से साफ़ कर लिया है और इसे हमने 2-3 बार पानी से धो लिया है। तो सबसे पहले हम मेथी को एकदम बारीक बारीक कट कर लेंगे। आपको जैसे सुविधा लगती है आप चॉपिंग बोर्ड पर भी इसे कट कर सकते हो। एकदम बारीक बारीक काट लीजिए। तो हमने मेथी को बारीक बारीक काट लिया है। कप में ये 1.5 कप मेथी है। अब हम एक बड़ा सा बर्तन लेंगे। इसमें हमने 1.5 कप गेहूं का आटा लिया है। इतने आटे में आपके आराम से 18 से 20 थेपले बनकर तैयार हो जाएंगे। अब हम इसमें 2 चम्मच बेसन डालेंगे। 2 चम्मच से ज़्यादा नहीं लेना है। आप चाहें तो बेसन स्किप कर सकते हो, बहुत से लोग बेसन नहीं डालते हैं, पर बेसन डालने से थोड़ा टेस्ट और अच्छा आता है। और यहाँ हमने लगभग 1 छोटा चम्मच नमक डाल दिया है। नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से ले लीजिएगा। 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर लिया है, ये तीखा नहीं होता है। और साथ ही आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर लिया है। हल्दी पाउडर से थेपले का कलर अच्छा आता है। 2 से 3 पिंच के करीब हींग डाल दीजिए। और अब हमने यहाँ आधा छोटा चम्मच अजवाइन लिया है। अजवाइन को हाथों से क्रश करके डालिएगा ताकि इसकी खुशबू अच्छे से आए। और अब हमने यहाँ 2 छोटा चम्मच सफ़ेद तिल लिया है। तिल डालना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप ना डालना चाहें तो इसे स्किप कर दीजिएगा। 1 छोटा चम्मच भुनी हुई कसूरी मेथी ली है। और अब हमने यहाँ 2 हरी मिर्च और 1 इंच अदरक के टुकड़े को काट कर लिया है। तो मिक्सर में हम 2 से 3 चम्मच पानी डालकर इसे पीस लेंगे और इसका पेस्ट बना लेंगे। हमने अदरक हरी मिर्च का पेस्ट बना लिया है। यदि आपको लहसुन पसंद हो तो इसमें 2 से 3 कली लहसुन डालकर भी पीस लीजिएगा, वो भी थेपले में बहुत टेस्टी लगता है। और अब हम इसमें 2 टेबलस्पून तेल डालेंगे। तेल थोड़ा सा ज़्यादा जाएगा इसकी सॉफ्टनेस को बढ़ाने के लिए। और अब हम इसमें 3 टेबलस्पून दही डालेंगे। दही डालने से थेपले और भी सॉफ्ट बनते हैं। पर यदि आप ज़्यादा दिनों के लिए बना रहे हैं या सफ़र के लिए बना रहे हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि आप दही ना ऐड करें। आप चाहें तो इसमें 1 चम्मच तेल बढ़ा सकते हैं। और अब हम सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। और ये लीजिए, मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। और अब हम इसमें ये हरी मेथी डाल देंगे। मैंने 1.5 कप गेहूं के आटे के लिए 1.5 कप मेथी ली है। आप चाहें तो 1 कप मेथी से भी ये आटा लगा सकते हो।
साथ ही मैंने बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी डाल दिया है। और अब हम सारी चीज़ों को पहले अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि जो हमने मेथी डाली है उसमें भी मॉइस्चर होता है। तो ये देखिए, इस तरह से प्रेस करते हुए सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। तो हमने सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स कर ली है और अब हम हल्के गुनगुने पानी से इसका आटा लगाएंगे। इसमें पानी बहुत ही कम लगने वाला है, इसलिए एकदम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका सॉफ्ट आटा लगाइएगा। जैसे हम चपाती बनाते हैं डेली में, सेम वैसे ही सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करना है। सॉफ्ट आटा लगाने से थेपले सॉफ्ट बनते हैं। और ये लीजिए, हमने आटा लगाकर तैयार कर लिया है, एकदम सॉफ्ट आटा लगाया है। अब हम इस पर एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे और इसे अच्छे से गूँथ लेंगे। तो हमारा आटा लगकर बिल्कुल तैयार है। आटे को ढककर 10 मिनट के लिए रख दीजिए। 10 मिनट में आटा सेट हो जाएगा। उसके बाद हम इसके थेपले बनाएंगे। आटे को रखे हुए 10 मिनट हो गए हैं और अब हम इसमें से छोटी-छोटी लोइयां बनाकर तैयार करेंगे। तो कितने थेपले बनेंगे ये आपकी लोई बनाने पर डिपेंड करेगा। और ये लीजिए, इतने आटे में हमारे 18 thepla बनकर तैयार हो जाएंगे। तो आप यदि बड़ी लोइयां बनाएंगे तो 15-16 और छोटी लोइयां बनाएंगे तो हो सकता है 20 भी बन जाएं। और अब हम सूखा आटा लगाकर इसे बेल लेंगे। तो जैसे हम नॉर्मली चपाती बेलते हैं बिल्कुल वैसे ही बेलना है, बस जितना हो सके आप इसे पतला बेलिएगा। बीच में ज़रूरत हो तो सूखा आटा लगा लीजिएगा, पर बहुत ज़्यादा सूखा आटा ना लगाइएगा। और ये देखिए, हमने एक thepla बेल लिया है और ये देखिए कितना पतला हमने इसे बेलकर तैयार किया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में कॉटन कपड़ा लगाकर उस पर रख देंगे। एक साथ मैं 10-12 थेपले बेलकर तैयार कर रही हूँ। thepla को सिकने में बहुत कम समय लगता है, इसके लिए आप एक साथ 8-10 थेपले पहले बेल लीजिए, उसके बाद हम सबको सेकेंगे। तो हमने ये दूसरा thepla भी बना लिया है। मैंने करीबन 8 से 10 थेपले बेलकर तैयार कर लिए हैं और अब हम इन्हें सेकते हैं। तो मैंने थेपले को गरम तवे पर डाल दिया है और थेपले को आप हाई फ्लेम पर सेकिएगा। यदि आप मीडियम या मीडियम लो पर सेकेंगे तो थेपले नरम नहीं बनेंगे, बहुत ही जल्दी जल्दी सिक जाते हैं। दोनों साइड से तेल लगाते हुए इसे सेक लीजिएगा। और ये लीजिए, हमारा एक thepla बनकर बिल्कुल तैयार है। इसी तरह से हम सारे थेपले बना लेंगे। तो थेपले बहुत जल्दी सिक जाते हैं, इसके लिए 8 से 10 थेपले बेल कर रख लीजिए साइड में और उसे जल्दी जल्दी सेकते जाइए। और ये लीजिए, दूसरा thepla भी बनकर तैयार है। इसी तरह से हम सारे थेपले तैयार कर लेंगे। तो हमने ये थेपले को सेक कर तैयार कर लिया है। बहुत ही नरम और टेस्टी थेपले बनकर तैयार हुए हैं। थेपले एकदम ठंडे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं ये कितने सॉफ्ट बनकर तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स, Recipe कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यदि VIDEO अच्छा लगे तो इसे लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले VIDEO का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।